परिचय विभिन मिश्रणों के अव्यवों को क्रोमेटोग्राफी, आस्वन और प्रभाजी आस्वन द्वारा प्रथक किया जा सकता है। तो आईए इस मॉड्यूल में हम कुछ अन्य प्रिथिक करण की विधियों की चर्चा विस्तार से करें। उद्देश्य इस पार्ट के अन्त में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। उर्द्व पातन यह विधि उन मिश्रणों के प्रथक करण के लिए अपनाई जाती है जिनके अवियव जो गर्म करने पर सीधे गह सवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं। उनमें उपस्थित अशुधियों जो गर्म करने पर सीधे गह सवस्था में परिवर्थित नहीं होते उससे गर्म करने पर प्रिथक हो जाते हैं। प्रोमेटोग्राफी अव्यवों का मिश्रण होती है। वो अव्यव जो जल में अधिक घुलनशील है पानी में जल्दी खुलता है और प्रतक हो जाता है। आसवन इस विधी में परस पर घुलनशील द्रवों को उनके मिश्रण को उबालने के पश्चात उनके वाश्प के शीतलन द्वारा उनको संगनित करके प्रतक किया जाता है। साधारन आसवन का प्रयोग उन दो परस पर घुलनशील द्रवों को प्रतक करने के लिए करते हैं जिनके कोथनांगों में परियाप्त अंतर होता है। यदि एसिटून और जल को आसवन उपकरण में गर्म किया जाए तो एसिटून का कोथनांग कम होने के कारण वह जल से पहले उबल कर वाश्पित होगा और शीतलन विथी द्वारा संगनित होकर जल से प्रतक हो जाएगा। प्रभाजी आसवन का प्रयोग उन दो परस पर घुलनशील द्रवों को प्रतक करने के लिए किया जाता है जिनके कोथनांगों में 25 के से कम का अंतर होता है। प्रभाजी आस्वन का प्रयोग पेट्रोलियम के अव्यवों तथा वायू से विभन गैसों को प्रथक करने के लिए किया जाता है। वायू के अव्यवों का प्रथक करन। वायू विभन गैसों का मिश्रण है। वायू के अव्यवों को प्रभाजी आस्वन द्वारा प्रथक किया जा सकता है। वायू को दबाव बढ़ा कर और ठंडा करके द्रवित वायू में संपीडित कर लेते हैं। इस द्रवित वायू को प्रभाजी आस्वन इस्तंभ में धीरे धीरे गर्म करते हैं। तब उसके अलग-अलग उंचाईयों पर अपने-अपने कौथनांग के अनुसार प्रथक हो जाते हैं। क्रिस्टली करण द्वारा ठोस पदार्थों का शुद्धी करण। क्रिस्टली करण विधी में किसी ठोस पदार्थ को उसके विलियन से शुद्ध रूप में प्राप्त किया जाता है। क्रिस्टली करण विधी द्वारा हम कौपर सलफेट के विलियन से शुद्ध कौपर सलफेट प्राप्त कर सकते हैं। जल की कम से कम मात्रा में पांच ग्राम कौपर सलफेट घोलें अशुद्धियों को अलग करने के लिए विलियन को छान लें संत्रिप्त विलियन प्राप्त करने के लिए विलियन को चाइना डिश में वाश पी कृत करें विलियन को छानक पत्र से ढख कर ठंडा होने दें ठंडा होने के पश्चाद शुद्ध कॉपर सलफेट के क्रिस्टल मिलेंगे शुद्ध पदार्थों के प्रकार शुद्ध पदार्थ दो प्रकार के होते हैं जिन्हें तत्व और योगिक कहा जाता है तत्व या पदार्तों के मूल रूप होते हैं, जिन्हें किसी भी रासाइनिक अभिक्रिया द्वारा अन्य सरल रूप में नहीं तोड़ा जा सकता है। अधातू, ये चमकीली, गुनजायमान, लचीली, आगातवर्धनिये तथा तन्य नहीं होती हैं, तथा ये विद्युद और उश्मा की कुचालक होती हैं। उपधातू, ये वे तत्व हैं जिनमें कुछकुण धातूं के तथा कुछकुण अधातूं के होते हैं। जैसे बोरान, सिलिकन, जर्मेनियम इत्यादी, योगिक, ये वे पदार्थ हैं जो दो या तो से अधिक तत्वों के एक निश्चित अनुपात में रासाइनिक संयोजन से बनते हैं। जैसे जल, कार्बन डायोकसाइड, शरकरा, नमक, आइरन सलफाइड इत्यादी। क्या आप जानते हैं। तत्व की संकल्पना रॉबर्ट बॉयल 1627-1691 ने की थी। उनकी परिभाशा का प्रायोकात्मक आधार था कि तत्वों को किसी भी तरह अन्ने सरल रूप में नहीं तोड़ा जा सकता है। इसका तात्पर ये था कि सभी तत्वों की पहचान आस्थाई थी। जब तक की बेहतर तकनीकों दुआरा यह नहीं बताया गया कि संभवता गल्थी से किसी योगिक को तत्वों मान लिया गया था। उस समय का एक महतपून विचार परमाणों की स्थटा का था। जिसके नुसार कौपर का परमाणू हमेशा कौपर का परमाणू ही रहेगा और किसी भी प्रकार परिवर्तित नहीं होगा रेडियो धर्मिता, सनलयन और विखंडन जैसी आधुनिक खोजों ने इसे गलत सिध्ध कर दिया ये विशे भौतिक विज्ञान और रसाइन विज्ञान के बीच के हैं और इन्हें आगे की कक्षाओं में पढ़ाया जाएगा सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं प्रितक करण की सही तकनीक का प्रयोग करके किसी भी मिश्रन से शुद्ध पदार्थों को प्राप्त किया जा सकता है शुद्ध पदार्थ तत्व अथ्वयोगिक हो सकते हैं तत्व पदार्थों के मोल रूप होते हैं जिन्हें किसी भी रासायनिक अभिक्रिया द्वारा अन्य सरल रूप में नहीं तोड़ा जा सकता है। योगिक वेपदार्थ हैं जो दो या दो से अधिक तत्वों के एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोजन से बनते हैं। योगिकों के गुण धर्म उन तत्वों के गुण धर्मों से अलग होते हैं जिन से मिलकर वह बना होता है।